How Bajaj and TVS killed 160 Chinese two wheeler companies in Africa. Bajaj और टीवीएस दोनों ही भारतीय मोटरसाइकिल ब्रांड है। भारत में इन्हें काफ़ी पसंद किया जाता है, लेकिन अफ्रीका में इन्हें लेकर जो क्रेज है वो अमेजिंग है। इन दोनों ब्रांड की वजह से अफ्रीका में चाइनीज मोटरसाइकिल की बैंड मच चुकी है। आज की वीडियो में हम इस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं कि किस तरह भारतीय बाइक ब्रांड अफ्रीका के बाइक मार्केट को डोमिनेट कर रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। दोस्तों, चीन दुनिया का भी बड़ा एक्सपोर्टर है। लगभग दुनिया के हर देश में उस, उसका सामान हर जगह जाता है। चीन में 200 से ज़्यादा बाइक कंपनियां हैं। ये ना केवल घरेलू इस्तेमाल के लिए बाइक बनाती हैं, बल्कि चीन दुनिया का सबसे बड़ा बाइक एक्सपोर्टर भी है। चीन ने अफ्रीका मार्केट में बढ़ती मांग को पहचानते हुए वहां के मार्केट पर कब्जा करना शुरू कर दिया और चीन की 200 कंपनियों ने अफ्रीका में अपनी बाइक बेचना शुरू कर दिया। लेकिन चीन अपनी सभी गाड़ियां यह एक्सपोर्ट ही करता है और उन्हें अफ्रीका के लोकल दुकानदारों के द्वारा ही असेंबल किया जाता है। लेकिन उन मोटरसाइकिल की क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। अफ्रीकी मार्केट के हिसाब से उनकी सर्विस काफ़ी ख़राब रहती है। असल में चीन हमेशा क्वालिटी से ज़्यादा क्वांटिटी पर फोकस करता है। अफ्रीकी रोडों की ख़राब कंडीशन के हिसाब से उसकी बाइक ज़्यादा अच्छी सर्विस नहीं दे पा रही थी। चीन की बाइक अफ्रीका की ऊबड़ खाबड़ रोड पर एक साल भी नहीं चल पा रही थी, जिस वजह से धीरे धीरे लोगों का उनकी तरफ से रुझान कम होने लगा। तभी बाजार में बजाज, टीवीएस और हीरो की एंट्री हुई। उस समय भारत में सड़कों की स्थिति भी अच्छी नहीं थी, इसीलिए भारतीय कंपनियां जानती थी कि अफ्रीका जैसी सड़कों के लिए किस तरह की गाड़ियों की ज़रूरत होती है। और इसके बाद अफ्रीका की सड़कों पर धीरे धीरे भारतीय कंपनियों की बाइक चलने लगी और अफ्रीका के टू व्हीलर मार्केट में भारतीय बाइक्स ने पूरी तरह से कब्जा कर लिया। अगर बात करें अफ्रीका के बाइक मार्केट की, तो अफ्रीका टू व्हीलर बाजार का आकार 2023 में तीन हज़ार तीन सौ उनचास पॉइंट साठ मिलियन अमेरिका डॉलर होने का अनुमान है और 2028 तक पाँच हज़ार चार सौ एक पॉइंट बानवे मिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंचने की उम्मीद है। और हमारे देश के चार सबसे बड़े motorcycle brand Hero, Bajaj, TVS और रॉयल एनफील्ड ने धीरे धीरे अफ्रीकन मार्केट में अपनी जगह बनाना शुरू कर दिया है। लेकिन केवल दो भारतीय बाइक कंपनियों ने अफ्रीके के मार्केट में 160 चाइनीज मोटरसाइकिल कंपनियों की छुट्टी कर दी है। बाजार हिस्सेदारी के मामले में सिर्फ बजाज और टीवीएस नहीं उतना अफ्रीकी बाजार है। इसके अलावा इनका माइलेज भी काफ़ी अच्छा होता है और ये अफ्रीकी की रोड्स पर काफ़ी आसानी से लंबे समय तक चल पाती हैं और इसीलिए अफ्रीका की सड़कों पर आपको बजाज बॉक्सर टैक्सी खींचते हुए आसानी से दिख जाएगी। और इनके इस तरह के इस्तेमाल के कारण ही अफ्रीकन बाइक इंडस्ट्री में भारतीय बाइक्स का दबदबा बढ़ता ही जा रहा है। दोस्तों, अफ्रीका आज भी दुनिया के बाकी देशों की तुलना में काफ़ी पिछड़ा हुआ देश माना जाता है। ये गरीबी अपने चरम सीमा पर है। आज जहां सारी दुनिया में एडवांस टेक्नोलॉजी अपने पैर जमा रही है, वहीं अफ्रीका में मॉडर्नाइजेशन के सारे प्रयास औंधे मुंह गिर चुके हैं। यहाँ का बुनियादी ढांचा सबसे ख़राब है, करप्शन रेट बहुत ज़्यादा है।
सड़कों की हालत बहुत ख़राब है। इसके अलावा यहाँ प्रति व्यक्ति आय बहुत कम है, इसीलिए यहाँ के लोग आज भी महंगी बाइक खरीदने में सक्षम नहीं हैं। ऐसे में चाइनीज़ और जापानीज़ बाइक यहाँ पर पकड़ बनाने में काफ़ी कोशिश कर रही है, लेकिन उन्हें यहाँ सफलता नहीं मिल पा रही। 21वीं सदी की शुरुआत में जापानी और चीनी कंपनियों ने अफ्रीकी बाजार में धावा बोलना शुरू कर दिया। इन दोनों में से जापानी बाइक्स क्वालिटी में काफ़ी बेहतर थी, लेकिन उसके साथ प्रॉब्लम ये थी कि ये बहुत महंगे थे। इसके बाद चीनी बाइक्स ने यहाँ के मार्केट पर कब्जा पर कब्जा किया है, जितना 40 चीनी कंपनियों ने मिलकर किया है। खास तौर से बाजार अफ्रीका के एक दर्जन से अधिक बाजारों में दो टॉप कंपनीज में से एक है। कंपनी ने अफ्रीकी महाद्वीप में 2.4 से लेकर 2.7 मिलियन मोटरसाइकिल बेची हैं। भारतीय दोपहिया वाहन के 50 फीसदी बाजार में से अकेले बजाज का 40 फीसदी अफ्रीका बाजार पर कब्जा है। वो पिछले कुछ समय से अफ्रीकी मार्केट में टीवीएस बाइक की बिक्री में काफी उछाल देख रहा है। ये दोनों कंपनियां अपनी बाइक हाइब्रिड डीलरशिप के बेस पर बेचती हैं। इनमें से कुछ बाइक सीधे भारत से इंपोर्ट की जाती हैं और कुछ बाइक्स को अफ्रीका में ही असेंबल किया जाता है। केवल उनके पार्ट्स भारत से अफ्रीका एक्सपोर्ट किए जाते हैं। वहीं बात करें चाइनीज बाइक की तो बजाज और टीवीएस की शुरुआती सफलता के बाद लगभग 160 चीनी कंपनियों ने अफ्रीका में अपना कारोबार बंद कर दिया है और केवल लगभग 40 खास बाइक मैन्युफैक्चर ही बचे हैं। 2019-20 में बजाज बॉक्सर की अफ्रीका में 40% बाजार हिस्सेदारी रही है। इससे ही आपको अफ्रीका के मार्केट में बजाज के डोमिनेंस का पता चलता है। अफ्रीका में बाइक टैक्सी यानी कि बोरा टैक्सी की वजह से भी भारतीय बाइक की इंपॉर्टेंस अफ्रीका में काफ़ी बढ़ गई है। आपको जानकर हैरानी होगी, अफ्रीका में बाइक को टू व्हीलर की तरह नहीं बल्कि थ्री, फोर और सिक्स व्हीलर की तरह यूज किया जाता है। यहाँ बाइक में एक ड्राइवर के साथ आठ लोगों को बैठाकर चलाया जाता है, किसी ऑटो या टैक्सी की तरह नहीं। जी हाँ दोस्तों, अफ्रीका में बाइक्स को इस तरह से इस्तेमाल किया जाता है और इसका एक बड़ा कारण है इसकी कम प्राइस। बजाज बॉक्सर की कीमत अफ्रीकन करेंसी में चाइनीज बाइक से काफ़ी कम होती है, लेकिन धीरे धीरे चीनी बाइक्स की पोल खुलने लगी है। अफ्रीकी सड़कों पर बाइक्स बिखरने लगी हैं और जले पर नमक का काम चीन की खराब बाइक रिपेयरिंग सर्विस ने कर दिया है। ऐसे में बाइक और टीवीएस ने लोगों को सस्ती और कम मेंटेनेंस वाली बाइक खरीदने का आसान उपाय दिया। बाद में कंपनियों ने इन जगहों पर अपनी डीलरशिप, असेंबली लाइन और सर्विस सेंटर भी खोले। बजाज बॉक्सर ने इस फील्ड में सबसे ज़्यादा फायदा कमाया। पूरे अफ्रीका महाद्वीप में इसके एक दर्जन डीलर के साथ यहाँ दस असेंबली स्टेशन बन चुके हैं। यहाँ अपने नज़दीकी कंपटीटर की तुलना में दोगुनी बाइक बेची जाती है। हालांकि ये तो बस एक शुरुआत है। अफ्रीकी महाद्वीप ने अभी अभी आधुनिक दुनिया के साथ तालमेल बिठाना शुरू कर दिया है। एक अनुमान के मुताबिक चार पॉइंट बहत्तर फीसदी सी जी आर के साथ 2026 तक दो पहिया वाहन बाजार में दो हज़ार सात सौ तिरानवे पॉइंट पैंसठ मिलियन डॉलर तक पहुंचने की उम्मीद है।
भारतीय बाइक्स अब अफ्रीकी मार्केट में अपनी पैठ बनाती चली जा रही है। अच्छा, अब हम जो आपको बात बताने जा रहे हैं वो जानकर तो आपकी हैरानी कई गुना बढ़ जाएगी। हमारे देश में जो बाइक्स कबाड़ में बेची जाती हैं उनका क्या होता है जानते हैं आप? असल में उनके पुर्जे अलग करके उन्हें अफ्रीका के देशों में बेच दिया जाता है और यहाँ के डीलर उन हिस्सों को खरीद कर उन्हें फिर से असेंबल करके बेच देते हैं। यहाँ तक कि अगर गाड़ी की कंडीशन ठीक ना हो तो उसमें से निकाले गए पार्ट्स को दूसरी बाइक में इस्तेमाल कर दिया जाता है। यानी कि भारतीय बाइक कबाड़ा होने के बाद भी अफ्रीका की सड़कों पर दौड़ती नजर आती है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि भारतीय बाइक्स अफ्रीकी मार्केट में और ज़्यादा जगह बना पाएगी? अपने विचार हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। फिर मिलेंगे चलते चलते।